हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे चार intraday Stocks के बारे में, जिन स्टॉक्स में हम कल intraday trading कर सकते हैं। अगर हम 28 मार्च की बात करते हैं, यानी अगर बात करें मंगलवार की, तो मंगलवार के सेशन में इन चार stock में ब्रेकआउट मिल सकता है। अगर intraday trading करोगे तो अच्छी प्रॉफिट इन स्टॉक्स में आप कमा पाओगे कल के सेशन में। सो, कल के लिए हमारा पहला intraday stock होंगे एशियन पेंट्स। अगर हम एशियन पेंट्स शेयर की बात करते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि हमें असेंडिंग ट्रायंगल का पैटर्न मिल रहा है, यानी स्टॉक्स ने ऊपर से एंट्री लेने के बाद stock इन दोनों रेंज के बीच में कुछ इस तरफ से मूव कर रहा है। मतलब डाउन साइड के रैली में अगर ब्रेकआउट मिले तो हम stock को सेल कर सकते हैं। सत्ताईस सौ बिरानबे के नीचे stock को सेल करना है, टारगेट सत्ताईस सौ सतहत्तर रुपया, दूसरा टारगेट सत्ताईस सौ पचहत्तर रुपया और अट्ठाईस सौ सात पे हम स्टॉप लॉस लगा सकते हैं। लेकिन अगर stock नीचे सपोर्ट लेके ऊपर जाता है और रेजिस्टेंस को ब्रेक करता है, जो यहाँ पर आपको रेजिस्टेंस मिल रहा है, stock ने ऑलरेडी तीन चार बार रेजिस्टेंस ले रखा है, इसका ब्रेकआउट मिले तो हम stock को बाई की तरफ जाएंगे। अट्ठाईस सौ सत्रह के ऊपर बाई करना है, टारगेट होंगे अट्ठाईस सौ बत्तीस रुपया, दूसरा टारगेट अट्ठाईस सौ पैंतीस रुपया और अट्ठाईस सौ दो पे हम स्टॉप लॉस लगा सकते हैं। तो एशियन पेंट्स हो गई हमारा पहला intraday stock जिनमें हम कल intraday trading कर सकते हैं। चलिए दूसरा intraday stocks की बात की जाए, सो कल के लिए हमारा दूसरा intraday stock होंगे जेड डबल ई एंटरटेनमेंट। फिलहाल ये stock आज के लिए भी दिया था लेकिन ब्रेकआउट नहीं मिला। चलिए stock को हम सिर्फ सेल के लिए दे रहे हैं, इसलिए दे रहे हैं क्योंकि stock ने मल्टीपल टाइम में अटैम्प्ट हुआ है और जो पैटर्न फॉर्म की है काफ़ी बेयरिश है। जैसे इस लेवल से टूटेगा बहुत नीचे गिरते हुए नजर आएंगे, तो हम सेलिंग यहाँ पर अच्छी बनते हुए नजर आएंगे। और इसके अलावा अगर हम डे की टाइम फ्रेम पे stock को देखते हैं तो आपको नज़र आएगा कि ये जो लास्ट में कैंडल फॉर्म के हैंगिंग मैन का, ये दरअसल सेलिंग इंडिकेट कर रहा है, तो हम सेल के लिए यहाँ पर जा सकते हैं। चलिए सेलिंग लेवल की अगर बात करें तो आप देख सकते हो कि दो सौ दस के नीचे, मतलब दो सौ दस के नीचे हम stock को सेल करेंगे। टारगेट दो सौ आठ रुपये, दूसरे के दो सौ सात रुपये और दो सौ बारह पे हम स्टॉप लॉस लगा पाएंगे यहाँ पे। ये हो गया हमारा दूसरा intraday stock. चलिए तीसरा intraday stocks की बात करते हैं। सो कल के लिए हमारा तीसरा intraday stock होंगे टी सी एस यानी Tata consultancy services. T C S chart में दिखा जाए, देखिए ऊपर से एंट्री लेने के बाद stock ने यहाँ पर हमें राइजिंग वेज का पैटर्न दे रहा है। इसका मतलब कि यहाँ पर ज़्यादातर चांस है कि ब्रेकडाउन मिलेगा, मतलब सेलिंग यहाँ पर भी हावी है। अगर कल stock सेल नीचे के सपोर्ट को ब्रेक करता है इस सपोर्ट को, तो हम यहाँ पर शॉर्ट करेंगे। इकतीस सौ दस के नीचे सेल करना है, टारगेट होंगे तीन हज़ार चौरानबे रुपया, दूसरे के तीन हज़ार नब्बे रुपया और इकतीस सौ छब्बीस पर हम स्टॉप लॉस लगा सकते हैं। लेकिन अगर stock इस सपोर्ट पर फिर टिक जाता है और अच्छी मूव यहाँ पर कोई भी बुलिश कैंडल फॉर्म करता है, डबल ट्वीजर या बुलिश एंगल्फिंग, तो हम इस क्षेत्र में बाई की तरफ जा सकते हैं। तो इकतीस सौ छब्बीस के ऊपर बाई बन रहा है। यहाँ पर भी अगर देखा जाए ऑन डे की कैंडल तो आपको समझ में आएगा कि बहुत ही अच्छी फॉर्म यहाँ पर देख रहा हूँ, मतलब आप देख सकते हो कि इस तरफ से मूव कर रहा है। इसका जैसे ब्रेकडाउन मिलेगा तो फॉल करेगा, ऊपर की तरफ ब्रेकडाउन मिले तो राइज करते हुए नजर आएंगे कि stock बहुत ऊपर से गिरा हुआ था, आप अगर देखा जाए यहाँ पर तो। चलिए उसके बाद अगला stock की बात करते हैं तो होंगे के पी I T technology. चलिए के पी I T technology पे काल सेलिंग देखने को मिल सकती है, ये भी कुछ इसी तरह से इंडिकेट कर रहा है। के पी I T technology में क्या हो रहा है आप देख सकते हो कि मल्टीपल आइटम हुआ है और साथ ही साथ अगर इसका भी हम ऑन डे की कैंडल को देखेंगे तो काफ़ी वीक नज़र आ रहे हैं, मतलब सेलिंग इंडिकेट यहाँ पर भी करते हुए नजर आ रहे हैं। चलिए stock ने एक लंबी राइस के बाद यहाँ पर कंसोलिडेट की है कुछ इस तरफ से, मतलब आज जो कैंडल यहाँ पर फॉर्म किया है ये डबल, मतलब जो कैंडल लास्ट में रेड कैंडल, ये बेरिश एंगल्फिंग तो नहीं कह सकते हो, लेकिन ये बहुत ही बेरिश मतलब फुल कैंडल है। इसका मतलब इस या कल फिसल जाने का 90% चांस यहाँ पर हो गया। तो हम सेल की तरफ देखेंगे stock को। चलिए सेलिंग लेवल क्या होगा यहाँ पर, हाँ, तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि 868 के नीचे सेल करना है, टारगेट होंगे 863, दूसरा टारगेट 861 एंड 873 पे हम यहाँ पर स्टॉप लॉस लगाएंगे। तो ये सारे stock को जरूर ट्रैक करिएगा, अच्छी मोमेंटम कल आपको मिल सकता है। चलिए अब हम ये देखते हैं कि पिछला वीडियो में जो stock दिया था उसके सेशन को ट्रेडिंग के लोग इस तरफ से परफॉर्मेंस दिया है। सो कल का वीडियो में पहला stock मैंने आपको दिया था शिपिंग सीपी, मतलब शिपिंग सीपी इंडिया स्टॉक्स में शिप सेल के लिए मैं आपको दिया था, तो क्योंकि स्टॉक्स यहाँ पर हमें cup and inverse cup and handle का पैटर्न था। तो देखिए डायरेक्टली जैसे ब्रेकडाउन मिला था यहाँ पर, अगर मैं सेल किया होगा अच्छी प्रॉफिट यहाँ पर आपको मिला हुआ होगा। अदरवाइज यहाँ पर जो राइस किया था इस लेवल पे, यहाँ पर भी अगर आपने एंट्री लिया होगा फिर भी अच्छी प्रॉफिट ही मिला होगा। हम जो दो टारगेट थे दोनों हिट होने के बाद भी बहुत नीचे चला गया था। चलिए दूसरा stock मैंने आपको दिया था अनुपम रसैया। अनुपम रसैया पर देखिए सेलिंग साइड मिल जाता है यहाँ पर, आ, बहुत ही शानदार एंट्री था, लेकिन ये intraday के लिए थोड़ा सा मिस टाइम, क्योंकि stock जो है दो बजे के आसपास ब्रेकआउट दिया था, जो मतलब तीन बजे के आसपास तो आपको इंटर टाइम ही ख़त्म होता है। लेकिन अगर आपने एंट्री लिया होगा प्रॉफिट अच्छी मिला होगा। चलिए तीसरा stock मैंने आपको दिया था महिंद्रा एंड महिंद्रा। यहाँ पर भी हमें सेल मिला था और यहाँ पर वो सेल मिला था बहुत ही शानदार था, क्योंकि देखिए हम दो टारगेट दिया था, मतलब आ, हमारा एंट्री पॉइंट था यहाँ पर चौदह सौ चौवालीस और जो टारगेट था हमारा चौदह सौ सैंतीस का दूसरा टारगेट, मतलब टारगेट और एंट्री के बीच में ट्रेड किए। अगर आपने एंट्री पॉइंट में यानी ग्यारह सौ चौवालीस पे अगर एंट्री लिया होगा तो एक बार नहीं दो बार नहीं तीन बार आपको अपना टारगेट हिट हुआ है।